स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों इस वक्त बैंक एफडी की ब्याज दर आपको ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से लेकर छः फीसदी मिलती है, जबकि अगर हम इन्फ्लेशन रेट यानी महंगाई दर की बात करें तो वो लगातार साढ़े छः परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है। तो अगर आप निवेश करने का plan बना रहे हैं और आप एफडी में निवेश करते हैं लॉन्ग टाइम के लिए तो आपको ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो पाता है, क्योंकि यहाँ पर महंगाई दर आपके रिटर्न के हिसाब से ज़्यादा है। इसलिए दोस्तों आपको हमेशा एक ऐसे निवेश ऑप्शन के बारे में सोचना चाहिए जहाँ पर आप निवेश करके महंगाई को भी बीट कर सकें और अपने निवेश पर इतना रिटर्न हासिल कर सकें जिससे आप अपने भविष्य की ज़रूरतों को पूरा कर सकें। क्योंकि निवेश जब हम करते हैं तो हमारा यही गोल होता है कि आने वाले टाइम में हमारा कोई बड़ा plan है जिसे हमें पूरा करना है अभी निवेश करके। तो दोस्तों आपके ज़्यादातर जो प्लान्स होते हैं उनके अंदर अगर हम बात करें शादी की, बच्चों की या फिर बच्चों की पढ़ाई की, या फिर बहुत सारे लोग घर खरीदना या कार खरीदना चाहते हैं और उसके लिए निवेश plan करना चाहते हैं, तो दोस्तों वो लोग भी हमेशा एक ऐसे निवेश ऑप्शन में निवेश करें जहां पर उन्हें एक अच्छा रिटर्न मिले, क्योंकि आपको हमेशा महंगाई को भी ध्यान में रखना होगा। क्योंकि दोस्तों जिस चीज़ का प्राइस आज से पाँच साल पहले सौ रुपये था, आज की डेट में उसका प्राइस एक सौ बीस रुपये हो चुका है। इसी तरह अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए निवेश करते हैं तो इन्फ्लेशन रेट साढ़े छः परसेंट के हिसाब से आने वाले टाइम में भी महंगाई इतना ही बढ़ने वाली है। लेकिन Mutual Funds स्कीमों के अंदर आपको हमेशा एक अच्छा प्रॉफिट मिलता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि Mutual Funds का जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है। यहाँ पर स्टॉक मार्केट के अंदर इसलिए भी इस वक्त निवेश करने का अच्छा मौका है क्योंकि पिछले छः महीने से स्टॉक मार्केट के अंदर करेक्शन था। अभी यहाँ पर करेक्शन के बाद दोबारा से एक बुलिश मूवमेंट मिलना शुरू हुआ है। तो यहाँ से अगर आप किसी बेहतरीन क्वालिटी की Mutual Fund scheme के अंदर निवेश करते हैं तो अपने लिए एक शानदार प्रॉफिट बना सकते हैं। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बेहतरीन स्कीम जिसके अंदर आप मात्र पैंतालीस हज़ार रुपये का निवेश करके अपने लिए करीब तिरासी लाख रुपये तक का fund तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हम इस video में इस स्कीम के बारे में पूरी बेसिक जानकारी के साथ बात करेंगे और साथ के साथ हम कैलकुलेशन करेंगे कि कैसे इसके अंदर आप निवेश करके अपने लिए तिरासी लाख रुपए तक का fund बना सकते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, हमारी इस video को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों आज हम जो स्कीम Mutual Funds की लेकर आए हैं, सबसे पहले अगर हम उसके रिटर्न की बात करें तो स्कीम ने 21.44% का रिटर्न दिया है। तीन साल की बात की जाए तो स्कीम का रिटर्न 20.84% का है। अगर हम एक साल की बात करें तो रिटर्न माइनस थर्टीन परसेंट है। और दोस्तों जिसकी हम बात कर रहे थे पिछले छः महीने के रिटर्न की, वो है minus nineteen point zero four percent का। यहाँ पर दोस्तों स्कीम का जो एनएवी का प्राइस था, अगर हम हाई की बात करें तो दिसंबर में करीब ट्वेंटी फाइव रुपीज़ था। उसके बाद करेक्शन के बावजूद यहाँ पर इसका एनएवी का प्राइस करीब बीस रुपये सोलह पैसे पर अभी ट्रेड कर रहा है। अगर हम लो की बात करें तो अट्ठारह रुपये अड़तालीस पैसे का यहाँ पर लो बनाया था। दोबारा से दोस्तों जब मार्केट के अंदर मूवमेंट मिलना शुरू हुआ है तो इसका इसका एनएवी का प्राइस करीब ट्वेंटी रुपीज़ सिक्सटीन पैसे का आ चुका है। तो यहाँ से अगर आप लमसम निवेश करते हैं तो एक शानदार प्रॉफिट बना सकते हैं।
सबसे पहले अगर हम बात करें स्कीम की, तो स्कीम है दोस्तों मोतीलाल ओसवाल नैस्डैक 100। इसका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर नैस्डैक यानी यूएस के अंदर निवेश किया गया है। अगर हम बात करें कि कैसे इसके अंदर आपको निवेश करना है, तो दोस्तों Mutual Funds scheme के अंदर भी आप लमसम यानी एक बार पैसे निवेश करके अपने लिए एक अच्छा fund तैयार कर सकते हैं। Mutual Funds के अंदर बिल्कुल एफडी की तरह आप वन टाइम investment कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर स्कीम के एनएवी की यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो यह है ट्वेंटी रुपीज़ सिक्सटीन पैसे का। दोस्तों एनएवी होता है Mutual Funds scheme का एक यूनिट प्राइस। जो भी पैसे लमसम आज इसके अंदर आप निवेश करेंगे उसमें जो करंट एनएवी का प्राइस होगा उसी के हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी। बात करें fund साइज़ की, तो यह है 3,601 करोड़ रुपए, यानी इतने पैसे लोगों ने इस Mutual Funds scheme के अंदर निवेश किए हुए हैं। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो की, तो ये भी कम है 0.10% का। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो होता है Mutual Funds scheme का खर्चा, जो भी पैसे लमसम आप इसके अंदर निवेश करेंगे और जो एक्सपेंस रेशियो होगा इतने परसेंट पैसे काटने के बाद जो करंट एनएवी का प्राइस होगा उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर fund मैनेजमेंट टीम की, तो इस fund को मैनेज कर रहे हैं अभिरूप 2018 से और स्वप्निल 2019 से। दोस्तों स्टॉक मार्केट के अंदर किन सेक्टरों में किस हिसाब से पैसे को निवेश करना है और कब वहां से निकालना है, ये सब कुछ मैनेजमेंट के तहत ही डिसाइड किया जाता है। अगर हम दोस्तों बात करें यहाँ पर Motilal Oswal mutual fund house की, तो इंडिया में 19 नंबर पर रैंक है। कंपनी स्टार्ट हुई थी 29 दिसंबर 2009 में और कंपनी के पास जो एयूएम है यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट वो करीब इकतीस हज़ार उनचास करोड़ रुपए है। यानी इतने पैसे लोगों ने अलग-अलग स्कीमों के अंदर Motilal Oswal mutual fund house के साथ निवेश किए हुए हैं। दोस्तों ये तो बात हुई स्कीम की। इस स्कीम का जो रिटर्न है एनुअली वो है यहाँ पर 21.44% का, लेकिन आने वाले टाइम में इस स्कीम के अंदर अगर आपको सिर्फ 19% एनुअली का भी रिटर्न मिलता है और आप इसके अंदर एक बार निवेश करते हैं पैंतालीस हज़ार रुपये, तो यहाँ पर आप कैसे अपने पैसे को बढ़ाकर तिरासी लाख रुपए तक कर सकते हैं, चलिए अब हम इसे एक बार कैलकुलेशन के साथ भी समझते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप एक बार निवेश करते हैं पैंतालीस हज़ार रुपये और रिटर्न हमने एक्सपेक्ट किया है आने वाले टाइम में 19% का। इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप 5 साल के लिए निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो बासठ हज़ार तीन सौ छियासी रुपये का होगा। पैंतालीस हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको एक लाख सात हज़ार तीन सौ छियासी रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप 10 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो दो लाख ग्यारह हज़ार दो सौ इकसठ रुपये का होगा। पैंतालीस हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको दो लाख छप्पन हज़ार दो सौ इकसठ रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप 15 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो पाँच लाख छियासठ हज़ार पाँच सौ उनतीस रुपये का होगा। पैंतालीस हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको छः लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ उनतीस रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप 20 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो चौदह लाख चौदह हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये का होगा। पैंतालीस हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको चौदह लाख उनसठ हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये मिलेंगे।
दोस्तों, इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप 25 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो चौंतीस लाख सैंतीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये का होगा। पैंतालीस हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको चौंतीस लाख बयासी हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये मिलेंगे। दोस्तों, इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप 30 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो बयासी लाख पैंसठ हज़ार तीन सौ नवासी रुपये का होगा। पैंतालीस हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको तिरासी लाख दस हज़ार तीन सौ नवासी रुपये मिलेंगे। तो दोस्तों, आप Mutual Fund scheme के अंदर भी लमसम एक साथ पैसे निवेश करके अपने लिए एक बड़ा fund बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात ज़रूर ध्यान रखनी है, वो है स्टॉक मार्केट के रिस्क की। दोस्तों, यहाँ पर आपका जो सारा पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है, इसलिए यहाँ पर आपके पैसे पर रिस्क होता है। लेकिन अगर आप अपने पैसे पर पूरा रिस्क लेकर थोड़े से पैसे भी निवेश करते हैं तो आप अपने लिए भविष्य में एक बड़ा fund आराम से तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, इस video से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। अगर ये video आपको पसंद आती है तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।